हेलो डियर स्टूडेंट्स, आपके अपने चैनल Chain sir में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ आपके जो Class 6 का जो चैप्टर 9 है गेटिंग टू नो प्लांट्स, इसका जो कंप्लीट जो एक्सरसाइज का जो सोल्यूशन है आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। सो मेरे साथ इस पूरी वीडियो में बने रहिए बेटा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। आपका जो एक्सरसाइज है वहां पर फर्स्ट जो क्वेश्चन आपको लुकिंग बैक वाले जो क्वेश्चन मिलते हैं उसमें आपका जो फर्स्ट जो क्वेश्चन है फिलिंग the blanks वाले क्वेश्चन। यहाँ पर फर्स्ट जो क्वेश्चन आता है बेटा, the main system of flowering plants are the root system and the shoot system. तो आपका जो फिलअप है वहां पर रूट और आपके शूट आंसर हो जाएगा। Then next जो आपका सेकंड जो क्वेश्चन आता है, in a fibrous root system there is a no difference between the primary and the secondary roots. जो फाइब्रियस जो सिस्टम्स होते हैं रूट सिस्टम में, आपके जो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा फाइब्रियस, जहां पर प्राइमरी और सेकेंडरी रूट्स में कोई डिफरेंसेस नहीं होते हैं। Then आपका जो थर्ड आता है, the supporting roots in sugar cane and banyan are called prop roots. तो आपका फिलअप में हो जाएगा क्या, प्रॉप रूट्स कहा जाता है जो शुगर कैन और बनियान में जो आपके जो ट्रीज है वहां पर जो सपोर्टिंग रूट्स होते हैं उनको। Then next जो आपका फोर्थ जो क्वेश्चन आता है इसमें आपको देखने को मिलेगा coiling branches that help the passion flower plant to climb और स्टेम टेंड्रिल्स। ये जो आंसर आपका क्या हो जाएगा, टेंड्रिल्स हो जाएगा। इसका जो आंसर है आपका टेंड्रिल्स हो जाएगा। तो ये आपका फोर्थ का फिलअप का वाले जो आंसर हुए। Then next आपको देखने को मिलेगा बेटा वो है आपके लुकिंग बैक में ट्रू एंड फॉल्स वाले। सो फर्स्ट जो क्वेश्चन आपका इसमें आएगा, leaves are the main organs of respiration in plants. ये आपका क्या हो जाएगा, ट्रू है। लीव्स जो पत्ते हैं उन्हीं के थ्रू जो रेस्पिरेशन है प्लांट्स में वो होता है। Then second जो क्वेश्चन आएगा, the transpiration help to cool the plants. Plants को जो ठंडा रखने में, कूलिंग करने के लिए ट्रांसपिरेशन है वो बहुत जरूरी होता है। तो ये आपका ट्रू हो जाएगा, सेकंड का ट्रू है। Then third जो क्वेश्चन आता है, the corolla is the outermost whorl of the flower. Outermost जो फ्लावर के, तो ये आपका क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा थर्ड नंबर का। Then आपका फोर्थ नंबर है, the calyx is made up of leaf like structure called sepals. ये भी आपका क्या है, ट्रू है। सो ये फोर्थ का हुआ। Then last जो है आपका जो ट्रू एंड फॉल्स में, तो ये हुए बेटा आपके जो लुकिंग बैक वाले जो क्वेश्चन है उसके सोल्यूशन। नेक्स्ट आपको देखने को मिलेगा आपके जो एक्सरसाइज के जिसमें आपके रिमेंबरिंग, अंडरस्टैंडिंग और अप्लाई वाले जो क्वेश्चन आते हैं उनका सोल्यूशन। फर्स्ट जो है आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, इसमें आपको देखने को फर्स्ट जो क्वेश्चन आपका कि strawberry plants are example of, strawberry plants किसका एग्जांपल है, तो यहाँ पर डिफरेंट जो प्लांट्स आपको दिए हुए, फर्स्ट जो आता है आपका आंसर है क्रीपर। क्रीपर प्लांट्स का जो एग्जाम्पल है वो स्ट्रॉबेरी मीन्स उसमें लताएं होती है, है ना। Then second आता है आपका which one has a different root system. इनमें से किसमें जो है डिफरेंट जो रूट सिस्टम है, कैरेट, ग्रास या फिर आपके बाल्सम या फिर जिनैन। सो आपका आंसर हो जाएगा ग्रास। ग्रास में डिफरेंट जो रूट सिस्टम है वो होते हैं। Then आपका जो थर्ड है, which of this plants store food in its roots. इसके अपने जो रूट्स में कौन जो है फूड स्टोर करके रखता है, तो आपका जो किसमें आ जाएगा, सी आ जाएगा, कैरेट्स है या फिर आपके जो पोटैटो है उसमें जो फूड्स है वो अपने रूट्स में वो स्टोर करके रखता है। Then the weak stem of the bean plants that spirals around support it is called tendrils कहते हैं, या फिर ट्विनर कहते हैं, या फिर पेडिकल्स कहते हैं, या फिर आपके क्रीपर्स। तो आंसर आपका भी हो जाएगा ट्विनर। Then next आपका जो फिफ्थ जो क्वेश्चन है, in which plant does the stem perform the main function of a leaf. आपका जो स्टेम है एक पत्ते के रूप में काम करता है, तो यहाँ पर जो डिफरेंट जो पॉइंट कैरेट, मैंगो है, कैक्टस है या फिर पोटैटो, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी, कैक्टस है, वहां पर जो उसके जो स्टेम्स है वही लीफ का काम करते हैं। Then next आपका 6 नंबर का, which of the following are example of stem modification for storage of food. So यहाँ पर गिंगर, रेडिश, तो यहाँ पर आंसर आपका क्या हो जाएगा, C, first and third. First and third में क्या है, तो गिंगर आपका जो गिंगर है और आपके थर्ड में आपका पोटैटो, ये क्या करता है, स्टेम मॉडिफिकेशन जो स्टोर करके रखता है किसको, फूड को। Then next आता है बेटा आपका, when three or more leaves grow from the same nodes the arrangement is. Same जो लीव्स है एक ही नोड्स में ग्रो करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, तो आंसर आपका सी हो जाएगा, वर्ल्ड कहते हैं उसको, है ना। सो ये आपका 7 का सी हो जाएगा। Then next 8, in which parts of the plant would you find the thalamus. So answer आपका क्या हो जाएगा, ए रूट या लीफ, फ्लावर या फिर स्टेम, तो आंसर आपका हो जाएगा सी, फ्लावर। Then next आता है बेटा 9, the carpels of flowers have. ये जो कार्पल्स है फ्लावर को उसमें कौन सा आएगा, तो आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा डिफरेंट जो पॉइंट्स है C, first, third and fourth. First में स्टाइल्स आपके जो थर्ड में स्टिग्मा और ओवेरी, तो ये आपका आंसर हो जाएगा 9 का आंसर सी। Then last आपका जो मल्टीपल चॉइस है, when pollen is transfer to the stigma of another flower the process is called. तो ये आपका जो डिफरेंट जो पॉइंट्स आपका आंसर हो जाएगा सी, पॉलिनेशंस। स्टिग्मा से एक स्टिग्मा से अनदर जो ट्रांसफर होता है पोलन जो है, सो उसे हम जो है पॉलिनेशन के रूप में जानते हैं। तो ये आपके मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चंस हुए peer assessment से रिलेटेड। नेक्स्ट आपका Objective टाइप वाले जो क्वेश्चंस में आपके जो फिलिंग the blanks वाले क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। फर्स्ट में आ जाएगा the two main system of a flowering plant are the root and the shoot system. Then आपका जो सेकंड आता है कि जो the root system is found below the soil and its main function is absorb water and mineral salt. तो यहाँ पर आपका आंसर में रूट और ऑब्जर्व आ जाएगा। थर्ड जो क्वेश्चन है बेटा, the stem support the weight of the branches, leaves and other parts of the plant. So answer यहाँ पर फिलअप में आपका हो जाएगा स्टेम। नेक्स्ट जो आपका फोर्थ जो क्वेश्चन है, the leaves of rose and mango give an example of reticulate venations.
So answer आपका क्या हो जाएगा, फोर्थ का रेटिकुलेट हो जाएगा। Then last जो फिफ्थ नंबर का आपका आता है the tiny pores that are present in leaves are called stomata. So ये आपका फिफ्थ का जो फिलअप का आंसर हो जाएगा स्टोमाटा। Then next आता है आपका इसमें 6 number, in some plants leaves are modified into slender coiled, इसे यहाँ पर जो tendrils to have the plant climb support. तो 6 में आपका फिलअप का आंसर हो जाएगा टेंड्रिल्स। नेक्स्ट आता है बेटा 7 नंबर का आपका in cacti leaves are modified into spines, यहां पर क्या हो जाएगा, स्पाइंस हो जाएगा। Then next आता है आपका 8 नंबर का oxygen is taken in and carbon dioxide is given out during respiration. तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड होगा 8 नंबर का फिलअप का। Then next 9 number का the colourful attractive part in shoot system in the flower which after pollination produce fruits. क्या बनता है कि जो पॉलिनेशन के प्रोसेस के बाद जो प्रोसेस प्रोड्यूस होता है उसे हम फ्रूट्स है, हमारे लिए फ्रूट्स आता है। तो ये आपका 9 का आंसर हो गया। Then next आपका 10 नंबर का जो लास्ट आपका फिलअप का क्वेश्चन है, in pollination the pollen grains are transferred from an anther to a stigma of a flower. वो एंथर से कहां पर जाए, स्टिग्मा में जो फ्लावर में होता है। सो ये बेटा आपके जो जितने भी आपके जो फिलअप थे एक्सरसाइज के उसके सोल्यूशन में नेक्स्ट आपको देखने को मिलेगा वो है आपका ट्रू एंड फॉल्स वाले जो क्वेश्चन। फर्स्ट हम बात करें बेटा आपके जो क्वेश्चन है उसमें flowering plants are either herbs और श्रब्स, तो ये आपका क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। सेकंड जो क्वेश्चन है आपका the tap root system has primary roots and secondary roots, ये आपका क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। Then third जो है आपका prop roots are supporting roots that grow down from the main stem और ब्रांचेस, ये भी आपका क्या है, ट्रू ही है आंसर। Then fourth जो क्वेश्चन आता है stems of young plants can photosynthesis, ये भी आपका क्या है, ट्रू ही है। Then next आता है फिफ्थ नंबर का leaves of grasses have reticulate venations, ये आपका क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। Then next आपका 6 नंबर जो क्वेश्चन है during photosynthesis leaves make starch, ये आपका ट्रू है, जो फोटोसिंथेसिस के थ्रू स्टार्च जो है लीव्स बनाते हैं। Then next 7 number का क्वेश्चन है transpiration help the plant get rid of excess water, ये भी आपका क्या हो जाएगा, ट्रू। Then 8 number का जो क्वेश्चन था smaller the leaf of a plant the lesser is the loss of water by transpiration, ये भी आपका क्या है, ट्रू ही होगा। Then 9 number का क्वेश्चन है आपका the female parts of the flower is the pedicels, ये आपका क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। Then last जो 10th number का the seed contain some stored foods, ये भी आपका ट्रू है, तो 10th का ट्रू। तो यहाँ पर बेटा आपके जो ट्रू एंड फॉल्स वाले क्वेश्चंस भी कंप्लीट हुए। नेक्स्ट आपको जो शॉर्ट आंसर जो ब्रीफ वाले जो क्वेश्चंस है ना, इसका जो फर्स्ट जो क्वेश्चन आपका आता है what is a shrub, shrub क्या होता है। So shrubs are medium size plant about 1 to 3 meter in height. Roses, hibiscus and lemon plants are some example of shrubs. जो छोटे छोटे जो पौधे होते हैं, जो झाड़ियां होती है, जो मीडियम साइज के होते हैं ना, जिनका जो हाइट है 1 to 3 metres होता है, जिसमें हम रोज का जो प्लांट्स को ले सकते हैं, हिबिस्कस या फिर जो लेमन जो प्लांट्स है, तो इसके एग्जाम्पल हैं श्रब्स के। Then बेटा हम सेकंड क्वेश्चन की बात करें, so how a tap root different from a fibrous root. Fibrous जो रूट्स है उससे जो टैप रूट्स है वो कैसे डिफरेंस होते हैं, यहाँ पर आपको इमेज अंडरस्टैंड करने के लिए दिखाया गया है। So tap roots is the main root that grows down into the soil. It has a long and tapering primary roots and a secondary root that grow from the main roots. यहाँ पर जो टैप रूट्स में आप देख रहे हैं, ये जो है मेन रूट्स हो गया, उसके साइड में जो है सेकेंडरी जो रूट्स है वो क्या हुआ है, ग्रो हुआ है। सो इसे हम टैप रूट्स के रूप में जानेंगे। Then while in fibrous roots a cluster of a fine roots grow from the base of the stem, they are thin and spread out in all direction. ये जो है आपका फाइब्रियस जो रूट, जैसे धागे जो होते हैं ना उस तरीके से दिखाए गए हैं। तो जस्ट स्टेम के नीचे बहुत सारे जो डिफरेंट डायरेक्शन में अलग अलग जो रूट्स हैं वो ग्रो किए हुए हैं। तो आंसर में बस आपको इतना नोट करना, ये आपके अंडरस्टैंड समझने के लिए मैं ये जो आपका इमेज दे दिया था। Then third जो क्वेश्चन आता है बेटा वहां पर, what is the function of stem tendril. Stem tendril का फंक्शन वो वर्क किस तरीके से करता है, तो some plants with weak stem have long thread like coiling branches called stem tendrils. They help the plant to climb by holding on to an object and thus provide support. यहाँ पर क्या है, कुछ प्लांट में ऐसे जो होते हैं कि जो जैसे मनी प्लांट्स आपने देखा हो बेटा, वो जो उसको क्या करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है। सो ये आपको उसका जो आंसर हुआ। Then next आता है, why is the leaf called the food factory of the plants. Leaf जो पत्ते हैं उसको फूड फैक्ट्री प्लांट्स के क्यों कहते हैं? So the main function of the leaves is to make food from the plants, hence it is called a food factory of the plants. Factory में क्या बनता होता है, कुछ जो चीजें बनती है ना फैक्ट्री में, सो ये जो होता है क्या कि जो प्लांट्स है उसके जो लीव्स है, पत्ते हैं, वही जो है फूड्स बनाने का काम करते हैं, तो इस कारण से हम उसको फूड फैक्ट्री के रूप में जानते हैं। Then next आता है आपका fifth number, how can photosynthesis be written down as a chemical reaction. Chemical reaction में जो है हम फोटोसिंथेसिस को कैसे लिखेंगे, तो इसका आंसर आपको यहाँ पर दिखाया है, carbon dioxide then plus water, इसमें जो है सनलाइट्स और जो क्लोरोफिल है उसके प्रेजेंस में ग्लूकोज जो एनर्जी है और ऑक्सीजन है वो प्लांट्स है वो क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। सो ये आपका जो केमिकल रिएक्शन में हम इसको इस तरीके से नोट डाउन करेंगे। Then next आता है बेटा 6 नंबर का, what is the calyx, what is its function. Calyx है वो क्या होता है और इसका जो वर्क है, फंक्शन है वो क्या होता है। यहाँ पर आपको इमेज में आपको समझाने के लिए दिखाया हूं, इसको ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि outer most whorl of the flower is the कोलेक्स, जो सेपल्स है, यहाँ पर आपको सेपल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ये जो है आपको ये इमेज में आपको ये दिखाई दे रहा है, तो इसी को हम जो है कॉलेक्स या फिर जो सेपल्स के रूप में जानते हैं। It protects the flower in the bud state. जब कली के रूप में होता है फ्लावर तो उसको प्रोटेक्ट करने का जो काम है ये जो सेपल्स है या फिर जिसे हम कॉलेक्स के रूप में जानते हैं, तो ये जो है प्रोटेक्ट करने का काम करता है। Then next आता है आपको 7 नंबर का, what is the pedicles. Pedicles किसे कहते हैं, क्या है? तो यहाँ पर इस इमेज में भी आपको दिखाई दे रहा है, अंडरस्टैंड आप समझ सकते हैं कि जो flowers are attached to the stem by stalk called pedicles. ये जो लताएं जो उसे फ्लावर जो अटैच होता है उसे हम पेडिकल्स के रूप में जानते हैं। Then next आता है बेटा what is the pollination. Pollination क्या होता है? So the transfer of pollen from the anther to the stigma of flower is called pollination. जो है फूल से जो पोलन है, जो एंथर से जो स्टिग्मा में फ्लावर में जो क्या होता है ट्रांसफर होता है, उसे हम पॉलिनेशन के रूप में जानते हैं और इसी से ही फ्रूट जो है वो ग्रो करता है। Then what does the seed contain. Seed में क्या होता है, कंटेंट उसमें क्या चीज होती है? तो the seed contain the embryo और the baby plants. इसमें क्या होता है सीड में कि जो एम्ब्रियो है वो जो है होता है बेबी प्लांट्स में, जो छोटा सा जो उसी से जो है प्लांट जो है सीड से ही निकलता है। Then जो लास्ट जो आपका आंसर ब्रीफ वाले जो क्वेश्चन है, which part of the flower usually develop into a fruit. Flower के कौन से जो पार्ट्स है वो फ्रूट्स के रूप में डेवलप होते हैं? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ओवरी है usually develop into the fruits. Means जो आपके जो फ्लावर का जो ओवरी जो प्लांट्स है वो जो है फ्रूट्स के रूप में डेवलप होता है। तो ये आपके आंसर है ब्रीफ वाले जो क्वेश्चंस हुए बेटा। होपफुली ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो रहा होगा। अगर हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, है ना, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। आंसर डिटेल वाले जो क्वेश्चंस है इसमें कुछ जो क्वेश्चंस के आपको लॉन्ग लगते हैं तो उसको शॉर्ट करके आप अपने नीड्स के अकॉर्डिंग टू भी नोट डाउन कर सकते हैं। फर्स्ट जो आंसर डिटेल का आता है कि what are the modification seen in roots. Roots में हम मॉडिफिकेशन देखते हैं वो क्या चीज होता है, तो मॉडिफिकेशन इन रूट्स इसमें आता है फर्स्ट जो है स्टोरेज रूट्स। रूट्स में जो एक स्टोरेज रूट्स होता है तो रूट्स का काम होता है स्टोर करना। Large and fleshy tap roots such as carrots, radish and beet roots serve as underground storage of food for the plants. Plants के लिए अंडरग्राउंड जमीन के नीचे एक जो है फूड स्टोरेज के रूप में ये जो स्टोरेज रूट्स है वो काम करता है, जैसे पोटैटो और कैरोट्स है वहां पर देखा है। Then ये जो इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, है ना, कैरोट्स है वहां पर ये जो इसके रूट्स के रूप में होता है, इसी में जो फूड है वो स्टोर होता है। Then supporting roots, supporting roots में आपको दिखाई दे रहा है ये जो है आपका जो मनी प्लांट्स को देख सकते हैं। So in some plants such as a pepper and money plant the stems are too weak to stand on their own. This roots have the plant to climb up a support also called climbing roots. ये क्या होता है कि जो भाई ये जो मनी प्लांट्स है या फिर पेपर जो प्लांट्स है उसमें क्या होता है कि उसका जो स्टेम है वो इतना मजबूत नहीं होता है कि वो जो है प्लांट्स को सपोर्ट कर पाए, तो इसलिए वो जो है क्या करता है ये जो प्लांट्स है उसको वो किसी पर क्या है उसके लपेट लेता है और वो सपोर्ट के रूप में रूट्स जो है सपोर्टिंग रूट्स के रूप में वर्क करता है। Then third आता है प्रॉप रूट्स। प्रॉप रूट्स में क्या है कि जो इन प्लांट्स ऐसे जैसे शुगर कैन या फिर बनियान है या फिर मेज है, सो यहाँ पर जो न्यू जो रूट्स है वो मेन जो स्टीम्स है, जो जड़ें हैं, मेन जो स्टीम जो तने हैं, वहां से जो ब्रांचेस और जो डिफरेंट जो रूट्स जो ग्रो होते हैं, so this grow towards the soil and act as a pillar to support the plants. ये जो है किसके ओर, जमीन की ओर, सॉइल की ओर, मिट्टी की ओर ग्रो करता है और वो प्लांट्स के जो पिलर के रूप में उसको सपोर्ट करने के रूप में हेल्प करता है, तो इसे ही प्रॉप रूट के रूप में हम जानते हैं। ये जैसे आप शुगर कैन में देख सकते हैं ना, तने पर जो निकला हुआ है, तो ये जो है बेटा आपके जो डिफरेंट जो रूट्स है उसके जो एग्जाम्पल हैं। Then next जो सेकंड जो क्वेश्चन आता है, what are the function of the stem. Stem का जो फंक्शन है वो क्या होता है। सो यहाँ पर आता है बेटा कि जो function of the stem, stem का जो क्या क्या वर्क होता है, काम होता है। सो फर्स्ट होता है सपोर्ट देना। The stem bears the weight of the branches, leaves, flowers and fruits. क्या करता है स्टेम जो है ब्रांच पेड़ है उसको जो है पूरे तरीके से उसके पत्ते हैं, फ्लावर है, फ्रूट्स है, वो उसको अपने में सहायता देता है, उसको पेड़ को डेवलप होने में वो जो है उसको सपोर्ट करके रखता है। It hold the leaves in such a way that they can be spread out to get maximum sunlight for photosynthesis. Leaves को वो तने में ऐसे संभाल के रखता है कि जो है मैक्सिमम जो सनलाइट वो ले सके और जो फोटोसिंथेसिस जिसके थ्रू जो प्लांट है अपना फूड प्रोड्यूस करते हैं वो बेहतर तरीके से। सेकंड जो आता है conduction of water. The stem conduct water and mineral salt from the roots to the leaves. जो है वाटर है, जमीन सॉइल से जो वाटर होता है, जमीन में जो वाटर होता है अंडरग्राउंड वाटर को वो जो है प्लांट्स के ऊपर तक, प्लांट्स के जो लीव्स है वहां तक पहुंचाने का काम करता है स्टेम, जो जड़ का काम होता है। Then third आता है conduction of foods. It also conducts food made by the leaves to the storage organ and to the growing part of the plant. जो रूट्स है वो एक क्या करता है स्टेम्स के लिए रूट तक जो है स्टेम जो है क्या करता है वो पहुंचाता है किसको, जो फूड जो है प्लांट जो है लीव्स है वो जो प्रोड्यूस करते हैं उनको। Then next आता है फोर्थ, फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है वो भी कहीं ना कहीं स्टेम के माध्यम से होता है कि a young green stem can carry out photosynthesis. Means जो नए नए जो यंग जो बहुत ही ज्यादा जो कोमल कोमल जो स्टेम जो बनते हैं वो जो है स्टार्टिंग में फोटोसिंथेसिस का भी वर्क जो काम है वो करते हैं। Then storage of food, food को स्टोर करने का भी some plant store food, potato, ginger है या फिर वाटर है, वो अपने जो स्टेम है वहां पर वो जो है क्या करता रहता है, स्टोर करके रखता है। Then Last आता है reproduction. Some plants reproduce through their stem, जैसे रोज या फिर हिबिस्कस जो प्लांट्स है वो रिप्रोडक्शन के मीन्स वो जो तने हैं वहां से भी जो नए जो प्लांट्स है वो निकलते हैं। सो यहाँ पर बेटा आपके लिए जो डिफरेंट जो 6 जो पॉइंट्स बताए गए हैं इसमें से आप 5 पॉइंट्स भी नोट करते हैं तो वो आपके लिए इनफ है। जो आपको इजी 5 पॉइंट्स है वो आप नोट डाउन कर सकते हैं। Then next third, draw leaf and label its part. आपको लीफ जो है वो ड्रा करने हैं और इसका जो डिफरेंट जो पार्ट्स है उसके नेम भी नोट करने हैं। Then explain how venations differ in leaves. तो आंसर इसका जो है आपका ये जो आपको स्ट्रक्चर ऑफ लीफ इसको आपको ड्रा करने हैं आपके नोटबुक्स में। Then इसका जो पॉइंट्स आपको नोट डाउन करने हैं, एक्सप्लेन करना है कि there are two different types of venation. यहाँ पर टू डिफरेंट टाइप के जो वेनेशंस होते हैं इसमें in such grasses the veins runs parallel to each other, this is called parallel venations. Then rose and mango have a network of branches veins, this is called reticulate venations. तो ये आपके जो दो डिफरेंट टाइप के जो वेनेशंस है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया। जैसे यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है इमेज में कि रेटिकुलेट वेनेशंस और आपके जो पैरेलल वेनेशंस, तो ये जो दोनों जो है टाइप्स ऑफ वेनेशंस के जो एग्जाम्पल हैं आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। Then next fourth number का आता है the explain pollinations and its type. Pollination और इसको जो टाइप्स है उससे रिलेटेड इसका जो एक्सप्लेनेशन आपको देना है बेटा। तो the transfer of pollen from an anther to stigma is called pollination. यहाँ पर क्या हुआ कि ट्रांसफर पोलन से कहाँ पर पोलन है जो एंथर से स्टिग्मा में ट्रांसफर हो रहा है उसे हम पोलिनेशन के रूप में जानते हैं। जब पोलिनेशन का होता है, when pollination occur between the anther and the stigma of the same plant is called self pollination. Means एक ही फ्लावर के जो एंथर से स्टिग्मा में जब पोलन जो है ट्रांसफर होता है तो उसे सेल्फ पोलिनेशन कहते हैं। और when pollination occurs between the anther and the stigma of another different plants is called cross pollination. Different जो दो जो डिफरेंट जो है आपके क्या है फ्लावर है, तो उससे जो है एंथर से स्टिग्मा में जो पोलन का ट्रांसफर होता है तो उसे हम क्रॉस पॉलिनेशन के रूप में जानते हैं। जैसे यहां पर आपको दिखाई दे रहा है सेल्फ पॉलिनेशन क्या हो रहा है कि यहीं से एक ही प्लांट से जो है दूसरे प्लांट्स में यहां पर चला गया। क्रॉस पॉलिनेशन में ही हुआ कि ये जो आपका जब पॉलिन यहीं से इसी प्लांट से इसी में जाएगा तब वो जो हो जाएगा सेल्फ पॉलिनेशन। बस क्रॉस पॉलिनेशन में यहां से वो जो है इस प्लांट में जा रहा है, है ना, तो वो हो जाएगा cross pollination. Then answer detail का फिफ्थ जो क्वेश्चन है बेटा, what are seeds, seeds क्या होता है, then what do they contain and What is their function, उसमें क्या चीजें होती है और उसका फंक्शंस वर्क क्या होता है। So seed are embryos surrounded by a hard walls. आप सीड देखे होंगे, सो उसमें जो एम्ब्रॉयज होता है या फिर जो एक जो लिटिल जो प्लांट्स होता है उसके अंदर जो बाद में डेवलप होता है, है ना, तो जो हार्ड वॉल एक जो आप भी सीड्स तो सभी लोग देखे होंगे। Then the seeds contain stored food which is used up later when the embryo develop into a new plant. इसमें क्या होता है, सीड्स में फूड स्टोर्ड होते हैं। जब उस जो सीड से जब प्लांट्स निकलते हैं तो उसको ग्रो करने के लिए यहाँ पर जो फूड जो स्टोर्ड होता है वो हेल्प करता है। Then the function of seed is to give rise to new plants under favourable conditions. अब ये जो सीड्स का फंक्शन होता है कि भाई वो एक न्यू प्लांट जो है फेवरेबल जो कंडीशन होता है, मीन्स वहां पर सही अमाउंट में एयर, सॉइल में न्यूट्रिशंस हो, टेम्परेचर हो, वाटर हो, तो उसको जो डेवलप करने के लिए जो ये जो सीड्स हैं वो हेल्प करता है। नेक्स्ट बेटा आपको देखने को मिलेगा आपके जो हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल वाले जो क्वेश्चन है उसका भी सोल्यूशंस मेरे को यहाँ पर प्रोवाइड कर दे रहा हूँ आपको मैं। फर्स्ट जो आपका आता है कि जो drawing show a longitudinal section through a lower from the drawing say the whether you think the flower might be pollinated by the wind, ants, butterflies और bees. Explain the reason for your answer. यहाँ पर आपके जो बुक्स में आपको एक जो ड्राइंग देखने को मिलेगा, लॉन्गिट्यूडनल जो सेक्शन है लोअर का उसको दिखाया गया है, और जो फ्लावर में जो आपका क्या हुआ है पॉलिनेशन हुआ है, तो वो किसके द्वारा हुआ है, तो आंसर आपका हो जाएगा the flower is the most likely be pollinated by butterfly and bees. उसमें क्या हुआ कि जो बटरफ्लाई और बीज है उसके कारण से ही जो पॉलिनेशन हुआ है, मीन्स उसके कारण से ही जो एंथर से जो स्टिग्मा में जो पोलन है वो ट्रांसफर हुआ है। So are present in the same flowers, the bees or butterfly sitting on the floor will transfer the pollen from the anther to the stigma. So ये आपके जो है किसके कारण से, बटरफ्लाई या फिर बीज के कारण से ही ये जो आपके जो फ्लावर में या फिर जो पॉलिनेशन है वो हुआ, तो आंसर ये आपका हो जाएगा। Then आपका सेकंड आता है बेटा कि Praveen and Neena planted a row of runner beans in their respective garden at the same time. Most of the Praveen's beans germinated, some successfully, but only some of the Nina's did. Give three possible reason why that might have happened. यहाँ पर प्रवीण और नीनास ने क्या क्या बीन्स है उसको लगाया, नवीन को जो है डेवलप हो गया, उसका जो है क्या हो गया जर्मिनेट हो गया, बट नीना का कुछ ही हो पाया। तो इसका जो कंडीशंस यहाँ पर बताना है आपको कि the conditions require for germination of seeds are right temperature, sunlight, water, air and soil. Means भाई जर्मिनेशन के लिए क्या चाहिए, तो सही जो टेम्परेचर होना चाहिए, सनलाइट सही से होना चाहिए, वाटर सही से होना चाहिए, एयर होना चाहिए, सॉइल होना चाहिए। सो आपके जो प्रवीण है उसमें तो सब चीज मिला, but perhaps Nina's garden is not able to provide some of this condition. तो नीना's जो गार्डन है उसमें चाहे कुछ जो कंडीशंस है वो जो फेवरेबल जो कंडीशन चाहिए वो नहीं मिल पाया, इस कारण से उसके यहाँ से सही से जर्मिनेट नहीं हो पाया। सो बेटा यहाँ पर मेरे द्वारा कंप्लीट आपके जो एक्सरसाइज के जो सोल्यूशन है, साथ ही साथ आपके लुकिंग बैक वाले जो क्वेश्चन है उसके भी सोल्यूशन प्रोवाइड कर देंगे। होपफुली बेटा ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कोई डाउट है, कुछ प्रॉब्लम है तो मेरे को कमेंट्स कीजिए। और बेटा अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। सो ओके बेटा, इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.